uttar pradesh में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बाईस हजार रिक्त सीटों को जोड़कर भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की मांग को लेकर पांच महीने से यहां निशातगंज स्थित एससीईआरटी पर आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों को शनिवार को कैंडल मार्च उन्होंने निकाला। वहीं इस दौरान पुलिस की ओर से उन पर लाठीचार्ज किया गया, जिसमें छह से ज्यादा अभ्यर्थियों को चोटें भी आई हैं। वहीं अभ्यर्थियों का आरोप है कि वो अपनी मांगों को लेकर कई बार डालीबाग स्थित मंत्री आवास पर बेसिक शिक्षा मंत्री से मिलने गए और उनसे मुलाकात न होने पर वहां भी प्रदर्शन कर नारेबाजी करने लगे और इसी तरह इनका आंदोलन लगातार चल रहा है। वहीं इसी कड़ी में शनिवार शाम अभ्यर्थियों ने कैंडल मार्च निकाला। इससे पहले शनिवार दोपहर अभ्यर्थियों ने हजरतगंज स्थित बीजेपी कार्यालय पर प्रदर्शन किया था। वहां से पुलिस ने इन्हें इको गार्डन छोड़ दिया। तो ऐसे में तस्वीरें आप देख सकते हैं, लखनऊ की तस्वीरें हैं जहां पर अभ्यर्थियों पर ये लाठी चार्ज किया गया है। दरअसल आपको बता दें, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाले का ये पूरा मामला है, जिसके बाद लगातार रिक्त पदों पर जो रिक्त पद हैं उनको लेकर अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। उसी कड़ी में कल भी अभ्यर्थियों का इसी तरह से प्रदर्शन हुआ, जिसके बाद पहले दोपहर को बीजेपी कार्यालय के बाहर इन अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया, लेकिन उसके बाद शाम को इन्होंने कैंडल मार्च निकाला, जिसके बाद पुलिस ने इन पर ये लाठीचार्ज कर दी।